आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो बच्चों, आज हमारा प्रश्न है, बताइए कि निम्नलिखित बहुपद में कौन कौन से बहुपद रैखिक, कौन कौन से द्विघाती और कौन कौन से त्रिघाती हैं। हमारा बहुपद है x ऋण तीन एक्स की घात तीन धन पाँच। हम सबसे पहले अपने बहुपद को लिख लेते हैं। हमारा बहुपद है p ऑफ x बराबर x ऋण तीन एक्स की घात तीन धन पाँच। हम दिए गए बहुपद को मानक रूप में लिख लेते हैं तो ये हमारा मानक रूप में हो जाएगा। सबसे पहले सबसे बड़ी घात लिखेंगे तो ये हो जाएगा हमारा ऋण तीन एक्स की घात तीन धन एक्स धन पाँच। तो हम यहाँ पे देखते हैं हमारा चर क्या है। यहाँ पे चर क्या है, x है। तो हम सबसे पहले जान लेते हैं किन बहुपदों को रैखिक बहुपद कहा जाता है, किन बहुपदों को द्विघाती बहुपद कहा जाता है तथा किन बहुपदों को त्रिघाती बहुपद कहा जाता है। रैखिक बहुपद उन बहुपदों को कहा जाता है, रैखिक बहुपद उन बहुपदों को कहा जाता है जिनमें चर की जो उच्चतम घात होती है, चर की उच्चतम घात जो होती है वो एक हो। द्विघाती बहुपद उन बहुपदों को कहा जाता है जिनमें चर की उच्चतम घात दो हो तथा त्रिघाती बहुपद त्रिघाती बहुपद उन बहुपदों को कहा जाता है जिनमें चर की उच्चतम घात तीन हो। तो हमारा बहुपद क्या है, p ऑफ x बराबर ऋण तीन एक्स की घात तीन धन एक्स धन पाँच। तो हम यहाँ पे देखते हैं हमारे बहुपद में जो चर क्या है, x है, तो x की अधिकतम घात कितनी है, तीन है। तो हम लिख सकते हैं चर की उच्चतम घात कितनी है हमारी, तीन है। तो जिन बहुपदों में चर की उच्चतम घात तीन होती है उन बहुपदों को त्रिघाती बहुपद कहा जाता है। मतलब हमारा दिया गया बहुपद कैसा बहुपद होगा, त्रिघाती बहुपद होगा। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।